खेत खजाना में आपका स्वागत है आज 12 मई है और दिन है गुरुवार सरसों का बाजार अभी कोई तेजी पकड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है इसी तरह दिल्ली इकल के भाव पर स्टेबल है 7000 रुपे का भाव था और 7000 रुपे का भाव ही अभी तक चल रहा है कुछ लोकल मंडियों के अंदर कुछ छोटी मंडियों के अंदर भाव 50 रुपे तेज दिखाई दे रहा है इसी तरह से जो आपका भरतपुर का बाजार है वो 20-30 रुपे तेज हो सकता है या 10 रुपे डाउन जा सकता है इसी सीमिक दाइरे में आज भी कारोबार होता हुआ दिखाई देगा कोई बहुत बड़ी तेजी या बहुत बड़ा डाउन अभी दिखाई नहीं दे रहा है और तेजी जरूर है भाव अभी रुके हुए हैं 13,200 से लेकर के 300 रुपे तक लेकिन यही बाजार बहुत जल्दी 13,000 से आगे बढ़ते हुए 13,500 और 13,500 से आगे बढ़ते हुए 14,000 के तरफ बढ़ते हुए दिखाई देंगे लेकि इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है समय का म लंबा इंतजार करना पड़ेगा अभी फसल की बिजाई चल रही है इसलिए फसल आने में टाइम लगेगा दोपैर का वीडियो इतना ही शाम को पूरे वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे नमस्कार